आज के इस एपिसोड के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग आपके नॉर्मल एंड्रॉइड डिवाइस को कुछ एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके iOS 14 या फिर आईफोन 12 का लुक जो है वो प्रोवाइड कर सकते हो। अभी प्ले स्टोर पे बहुत सारे एप्लीकेशन आप लोग को देखने के लिए मिल जाएंगे, लेकिन चार पांच एप्लीकेशन आप लोग ट्राई करोगे उसके बाद एक एप्लीकेशन आप लोगों को एक अच्छा मिलेगा, उसमें भी थोड़े बहुत बग्स मिलेंगे क्योंकि प्ले स्टोर पे iOS 14 का लॉन्चर, कंट्रोल सेंटर, बहुत सारे एप्लीकेशन पड़े हुए हैं जिसके थ्रू आप लोग आपका नॉर्मल एंड्रॉइड कन्वर्ट कर सकते हो। बट किसी में एड्स रहते हैं, किसी में परफॉर्मेंस इशू रहता है, किसी में बग्स रहते हैं। इस वीडियो के अंदर पूरा का पूरा इशू जो है वो क्लियर हो जाएगा। जो एप्लीकेशन बताता हूं उसे डाउनलोड करने के बाद आप लोग कंप्लीटली एंड्रॉइड डिवाइस को जो है वो iOS में कन्वर्ट कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप लोग में से किसी को यूनिक एप्स या फिर यूनिक ट्रिक्स के बारे में पता है तो नीचे comment करके मुझे बता सकते हो, नेक्स्ट एपिसोड में उसके comment के साथ फीचर कर दूंगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को यहाँ पर कुछ सजेशंस देना चाहता हूँ, लाइक कि अभी दिवाली भी आ रही है तो दिवाली का ऑफर वगैरह भी बहुत सारे हर जगह चल रहा है। आप लोगों से बहुत सारे लोग iOS या फिर आईफोन के डिवाइस जो है वो इस्तेमाल करते रहेंगे। कभी कभार किसी कारण आप लोगों को उसमें प्रॉब्लम आ जाता है, बग्स वगैरह आ जाते हैं या फिर बूट लूप में अटक जाता है। उसके लिए आप लोग क्या करते हो, एक तो ऑफलाइन मार्केट में देखते हो कि भाई हाँ यहाँ पर इतना इतना खर्चा हो रहा है, और गैलरी में जाओगे तो भाई खत्म, एक नॉर्मल एंड्रॉइड डिवाइस आ जाएगा, उतना खर्चा रहता है। वंडरशेयर का एक प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है डॉक्टर फोन, जहां पे दिवाली के ऑफर्स वगैरह भी चालू है और लिटरली अगर बोले जाओ तो 80% का डिस्काउंट जो है वो आप लोगों को उसके अंदर देखने के लिए मिल जाता है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ डॉक्टर फोन है, और भी बहुत सारे आप लोगों को उन लोग के सॉफ्टवेयर जो है वो देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि व्हाट्सएप का डेटा ट्रांसफर करना हो गया, फाइल जो है वो डिलीटेड फाइल रिकवर करना हो गया। इसके थ्रू आप लोग आपका जो iOS डिवाइस है, चाहे उसके अंदर बहुत सारे इश्यूज आते हैं कभी कभार, लाइक कि रिकवरी मोड में स्टक हो जाता है, DFU में स्टक हो जाता है, या फिर आपका जो स्क्रीन है वो कंप्लीटली अटक जाता है, ब्लैंक स्क्रीन आता है, या फिर बूट लूप, और इसके अलावा भी बहुत सारे जो आप लोग प्रॉब्लम फेस करते हो इन केस, तो आप लोग इस सॉफ्टवेयर को जो है वो इंस्टॉल कर सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिसके थ्रू आप लोग इसे इंस्टॉल करके आईपैड है, आईफोन है, टैब है, हर जगह के लिए आप लोग इसे इस्तेमाल जो है वो कर सकते हो। इंस्टॉल कैसे करना है, सिंपली आप लोग को इसे ओपन करना है, डाउनलोड करना है, उसके बाद अपने पीसी में इंस्टॉल करके अपना iOS डिवाइस जो है वो कनेक्ट कर देना है। उसके बाद वहां पे आप लोगों को आपके डिवाइस के लिए जो प्रॉब्लम आ रहा है उसके ऊपर क्लिक करके कंप्लीटली आप लोग वो सॉल्यूशन जो है वो वहां पर मिल जाएगा और प्रॉब्लम को कंप्लीटली सॉल्व जो है वो कर सकते हो। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम लोग आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी वो है लॉन्चर। तो अगर परफॉर्मेंस की बात करूं तो लैग वगैरह नहीं होता, एकदम स्मूथ जो है वो आप लोग एंड्रॉइड डिवाइस में इसे यूज कर सकते हो। तो जैसे ही आप लोग इसे ओपन करते हो, गेट स्टार्ट के ऊपर क्लिक करना है, अलाउ करना है, फिर अलाउ। आप लोग अगर इसका लुक देखोगे तो कंप्लीटली आप लोग को iOS 14 का जो लॉन्चर सेटअप है उसके साथ ही साथ आप लोग को विजेट्स जो है वो भी iOS 14 के इसके अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। इसके अलावा भी अगर बाकी फीचर्स की बात करूं तो कंट्रोल सेंटर जो है एज इट इज आप लोगों को एक साइड में iOS का जो नोटिफिकेशन पैनल होता है वो देखने के लिए मिलता है और एक साइड में आप लोगों को आपका कंट्रोल सेंटर जहां पे आपके वाईफाई ब्लूटूथ टॉगल जो है वो वहां पर देखने के लिए मिल जाते हैं। उसके साथ ही साथ यहाँ पर आप लोगों को वॉलपेपर जो है वो भी इंक्लूड मिल जाएगा, पर मुझे ये वॉलपेपर जो है वो सबसे ज्यादा पसंद आया तो मैं इसका लिंक जो है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। ये हो गया लॉन्चर सेटअप। उसके बाद बात आती है कि आपका जो डायलर है, अभी डायलर भी बहुत सारे आप लोगों को प्ले स्टोर पे मिल जाएंगे, बट सारे नहीं बोलूंगा, बहुत सारे डायलर्स के अंदर एड्स भी रहते हैं और लैग भी बहुत होते हैं। लाइक कि अगर किसी का फोन आ रहा है आपको तो सबसे पहले आपका डिफॉल्ट कॉल स्क्रीन है वो ओपन हो जाएगा और उसके बाद डायलर जो है वो देखने के लिए मिल जाता है। तो ऐसे लैग वगैरह भी बहुत होते हैं। तो एक एप्लीकेशन मैंने ढूंढ के निकाला है जिसका नाम है आई कॉल स्क्रीन, जिसके थ्रू आप लोगों को कंप्लीटली iOS 14 का सेटअप जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा आपकी कॉल स्क्रीन के ऊपर, चाहे वो आपका डायलर हो, आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट हो, या फिर आप लोग किसी को कॉल कर रहे हो या फिर किसी का कॉल आ रहा है, एकदम इमीडिएट जो है वो कंप्लीटली वर्क करने लगता है, कोई लैग नहीं होता, कोई बग वगैरह इसके अंदर नहीं है। उसके बाद आप लोग को आईफोन के अंदर एक अच्छा फीचर जो वो देखने के लिए मिल जाता है। जैसे ही आप लोग आईफोन में कैमरा ओपन करते हो या फिर कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन हो जो विदाउट आपके परमिशन के अलावा कैमरे का एक्सेस जो है वो ले लेता है या फिर आपका जो साउंड है, जो आपका माइक है, उसका परमिशन जो है वो ले लेता है, तो वो आपको वहीं पे नोटिफाई कर देता है ऊपर एक छोटा सा डॉट देके। यहाँ पे आप लोग उसके लिए एक्सेस डॉट करके एप्लीकेशन है उसे यूज कर सकते हो। सेम कोई भी डिफरेंस नहीं है। जैसे ही आप लोग कैमरा ओपन करते हो तो आपका कैमरे का परमिशन लगता है, तो वहां पर आप लोग को ग्रीन कलर का एक छोटा सा बिंदु जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। उसके अलावा आप लोग अगर कोई माइक का परमिशन ले रहा है जो आपकी बातें सुनना चाहता है, कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन, तो वो आप लोग को वहां पर ऑरेंज कलर का लोगो जो है वो छोटा सा बिंदु जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। और इसके अलावा आप लोगों को बैक टैप का फीचर जो मेरे ख्याल से आप सभी लोगों को पता रहेगा, जिसका नाम है टैप टैप। जिन लोगों को पता नहीं है तो टैप टैप बेसिकली एक ऐसे एप्लीकेशन है, iOS में एक फीचर है, जैसे ही आप लोग आपके बैक के ऊपर टैप करते हो, जो गेस्चर आप लोगों ने वहां पर सेट किया रहेगा, चाहे मैं डबल टैप करूं तो यहाँ पर फ्लैश लाइट ओपन होना चाहिए या फिर मेरा व्हाट्सएप ओपन होना चाहिए या फिर स्क्रीनशॉट वगैरह निकलना चाहिए, तो ऐसा फीचर जो है वो उसके अंदर आप लोग कर सकते हो। सिंपली ओपन करना है, डबल टैप के ऊपर क्लिक करके आप लोग को जो फीचर चाहिए उसे ऊपर जो है वो सेट करना है फर्स्ट पोजीशन के ऊपर। जैसे कि मैं अगर फ्लैश लाइट जलाना चाहता हूं तो ऐसे डबल टैप करके मैं अपना फ्लैश लाइट जो है वो चला सकता हूं। ठीक है, तो यही थे नॉर्मल फीचर्स जिसके थ्रू आप लोग आपके एंड्रॉइड डिवाइस को कंप्लीटली iOS 14 में जो है वो कन्वर्ट कर सकते हो। अभी इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि कोई और फीचर बचा है। अगर आप लोग को कोई और फीचर चाहिए तो नीचे comment करके जरूर बताना कि भाई ये फीचर जो है वो मिसिंग है, मैं उसके ऊपर थोड़ा research करके आप लोगों को नेक्स्ट एपिसोड में जो है वो दे दूं। ठीक है, तो आज के इस एपिसोड के अंदर दिखाने के लिए बस इतना ही था। दोस्तों आप लोग आज के एपिसोड जो वो पसंद आया होगा, अगर एपिसोड पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं मिलता हूं आप लोगों इस वीडियो के साथ नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय।